Hello everyone, welcome back to our channel. मैं ज्योति शर्मा इस वीडियो में आपके लिए William Shakespeare की Sonnet number 73 लेकर आई हूँ, जिसका टाइटल है That Time of Year Thou. Thou archaic word है, इट मीन्स यू। ओके, चलिए Shakespeare की इस Sonnet को पहले हम समझ लेते हैं कि ये क्या है। एक्चुअली Shakespeare ने 154 सोनेट्स लिखी हैं, ठीक है। इन्हें दो कैटेगरी में उन्होंने डिवाइड किया है। 126 सोनेट्स जो हैं वो उन्होंने एड्रेस की है किसी फेयर यूथ को, इनका लव वन है, इनका friend, near dear, close one, कुछ भी आप कह सकते हैं। एंड जो रिमेनिंग 28 सोनेट्स हैं वो उन्होंने डेडिकेट की है डार्क लेडी को, ठीक है। अब ये हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि आज जो हम Sonnet पढ़ने वाले हैं ये कौन से सीक्वेंस वाली है ये भी तो हमें पता होना चाहिए ना। तो हमारी Sonnet number 73 जो है आज की, ये है फेयर यूथ सीक्वेंस की, ठीक है, यानी फेयर यूथ को ये पोम जो है डेडिकेट की है। अब Shakespeare ने इस Sonnet के अंदर क्या बताया है पहले वो थोड़ा सा जान लेते हैं। बेस जब अपने को पता होता है ना तो हमें पूरा टॉपिक अच्छे से समझ में आता है। बेस ये है कि Shakespeare फेयर यूथ को एड्रेस करते हुए कह रहे हैं कि चाहे कितनी ही हमारी लाइफ हो जाए, यानी चाहे हम कितने भी बूढ़े हो जाएं, यानी चाहे हमारी एज कुछ भी हो, लेकिन जो प्यार है ना वो कम नहीं होगा, एज के अकॉर्डिंग कम नहीं होगा बल्कि बढ़ेगा, खत्म नहीं होगा। और एज ही नहीं बल्कि वो कह रहे हैं कि डेथ अगर आ जाए और हम अगर एक दूसरे से जुदा भी हो गए तो भी हमारा प्यार कम नहीं होगा, बल्कि प्यार जो है वो बढ़ेगा, ठीक है। तो चलिए पहले समझ लेते हैं इस पोम के बारे में, इसके बेस के बारे में। देखिए ये जो Sonnet है यानी पोम है, ये William Shakespeare ने लिखी है, आप जानते ही हैं। He is a renowned English poet, widely regarded as the greatest writer in English language and the world's greatest dramatist also. अगर संसार के महान ड्रामेटिस्ट की बात की जाए ना, he is one of them. और ये एक और इम्पॉर्टेंट लाइन जो है वो आपके सामने हम मेंशन कर रहे हैं, बहुत बार क्वेश्चन में पूछा जाता है इसलिए आपको हाईलाइट कर रहे हैं इसको, कि ये बार्ड ऑफ एवन माने जाते हैं। एवन अब क्या है, आप इस चीज़ से कंफ्यूज मत होना। ये एक प्लेस का नेम है, कौन सा है, जहाँ Shakespeare का जन्म हुआ था। तो आप मुझे देखकर कमेंट कर कर बताएंगे कि फुल नेम क्या है, ओके। तो कमेंट में मुझे बताना कि Shakespeare का जो बर्थ प्लेस है वो क्या है। तो इन्हें बार्ड ऑफ एवन बोला जाता है। बार्ड का मतलब होता है कवि, ओके, शायर, कवि। इसके बाद अब हम थीम समझ लेते हैं। हमारी जो ये Sonnet है उसके बहुत से थीम हैं। जो मेन है वो है ageing, mortality and enduring nature of love. Means enduring nature का मतलब होता है कंटिन्यू, मीन्स जो कंटिन्यू रहे, जो खत्म ना हो, हमेशा रहे, उस टाइप का लव। मैसेज क्या है कि enduring power of love can triumph over the melancholy of mortality during old age, कि जो ओल्ड एज के साथ साथ जो मतलब उदासी सी छा जाती है ना कि भाई हम मर जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, दुनिया से चले जाएंगे, वो चीज़ें ना ख़त्म हो जाती हैं उस समय अगर प्यार सच्चा होता है। यानी प्यार में इतनी ताकत होती है कि इस चीज़ पर भी विजय पा लेती है। और ऐसा प्यार Shakespeare का है किसके लिए? अपने फ्रेंड फेयर यूथ के लिए, ठीक है। ये जिन्हों, जिनको इन्होंने इसे डेडिकेट किया है Shakespeare का, ठीक है। चलिए अब हम समझेंगे इसको line by line, line by line explanation करेंगे, साथ के साथ जो भी पोइटिक डिवाइसेस हैं उनको डिस्कस करते हुए चलेंगे। देन शेक्सपियरियन Sonnet के बारे में समझेंगे कि Shakespeare जो है वो किस टाइप से Sonnet को लिखते हैं, क्या उनका स्ट्रक्चर होता है, उसे डिस्कस करेंगे। और उसके बाद में राइम स्कीम कैसे निकाली जाती है इसे भी हम समझने वाले हैं। तो वीडियो पर लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए। देखिए वेरी फर्स्ट line Sonnet की, that time of year thou mayst in me behold. अब ये जो दो वर्ड है ना, ये आर्केइक वर्ड है। और आर्केइक वर्ड का मतलब जो उस टाइम पे जब लिख रहे थे ना Shakespeare, उस समय पे आम बोली चाली में ये भाषा बोली जाती थी उनके वहां पर इंग्लैंड में, है ना। दैट टाइम कि उस समय, साल के उस समय, ईयर में साल के उस समय तुम मुझ में देख सकते हो। व्हेन येलो लीव्स, कौन से साल की बात कर रहा है? अब देखिए, अब यहाँ पर ना मेंशन होगी ये चीज नेक्स्ट लाइन में कि कहाँ किस चीज की बात कर रहा है। Shakespeare एक्चुअली ना बहुत अमेजिंग है, ये नेचर की बात करेंगे, यानी वैसे तो नेचुरल जो एलिमेंट है ना नेचर की, वो एलिमेंट्स हमारे सामने रखेंगे और बात करेंगे इंसान की एज की। व्हेन येलो लीव्स और नन और few do hang upon those boughs which shake against the cold. देखिए हार्ड वर्ड्स आपके सामने मेंशन है साथ के साथ, है ना, और हम साथ में पोइटिक डिवाइस भी करते जाएंगे तो बिल्कुल एकदम है ना कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। इसके बाद आपको कहीं और से कुछ भी देखने और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। व्हेन येलो लीव्स, अब आप बताइए कि पेड़ पर पीले पत्ते कब आते हैं? जब पत्ते पक जाते हैं। इसका मतलब उम्र जब पकने लगेगी, यानी उम्र जब बढ़ जाएगी, यानी आप जब बूढ़े हो जाएंगे उस समय मेरे अंदर देखना, या फिर उस समय और नन मतलब जैसे कुछ भी नहीं रहेगा, या फिर पत्ते थोड़े बहुत रहेंगे, यानी उम्र के उस पड़ाव में जब आप थोड़े थोड़े बूढ़े होने लगेंगे या फिर बिल्कुल कुछ भी नहीं कर पाएंगे या थोड़ा बहुत आप हिलते डुलते से होंगे, यानी वही उम्र का पड़ाव कह रहे हैं जब हम किसी और के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं ना उस समय। Do hang upon those boughs, boughs क्या होती है? ब्रांचेस होती हैं ट्री की, है ना, ट्री की ब्रांचेज होती है। विच शेक, शेक का मतलब हिलना, अगेंस्ट द कोल्ड, ठंड की वजह से जो हिल रही होती है ना, उस उम्र के पड़ाव की बात कर रहा है। अब कोल्ड का जिक्र इसलिए किया है क्योंकि इंग्लैंड का रहने वाला हमेशा ठंड पड़ती है वहां पे, तो बहुत तेज ठंड होती है, हवाएं चलती हैं, तो वो जो टहनियां हैं वो क्या करती हैं, हिलती हैं। और यही चीज़ तो सेम ओल्ड एज में होती है। ओल्ड एज जब आ जाती है तो इंसान के हाथ पैर जो है वो कांपने लगते हैं, हिलते हैं, है ना। आपने देखा होगा किसी ओल्ड मैन को या ओल्ड लेडी को कि आप देखेंगे वो कोई चीज़ हमें पकड़ा रहे होंगे, आशीर्वाद देंगे, हाथ हमारे सर पे रखेंगे, तो उनके हाथ जो है ना वो कंपन कर रहे होते हैं। और यही सेम नेचर में भी होता है कि जब पत्ते हैं ना वो पेड़ के जब पीले हो जाते हैं, टहनियाँ जो है वो बहुत थोड़ी सी कमज़ोर हो जाती है, तो वो ज़्यादा एकदम हल्की सी हवा से भी ज़्यादा सी हिलती है।
तो यहाँ पे पोइट यही बताना चाह रहे हैं कि उम्र के उस पड़ाव में भी तुम मुझे देख सकते हो कि मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, मैं तुमसे उतना ही प्यार करूँगा, या तुम्हारा मेरा जो लगाव है, जो प्यार है, वो वैसा ही रहेगा। I think it is clear. Now the time of poet, poetic devices. अब poetic डिवाइसेस को एक बार, आ, कंसल्ट कर लेंगे ना हम, तो फिर ये कॉन्सेप्ट जो है और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी, ये वर्ड्स जो है वो कहाँ और कैसे यूज़ किए हैं। देखिए दैट टाइम ऑफ ईयर, अब यहाँ दैट टाइम ऑफ ईयर जो वर्ड यूज किया है इन्होंने, ये वेरी स्टार्टिंग में ही दैट टाइम ऑफ ईयर, ये एक मेटाफर के रूप में यूज किया है, यानी रूपक अलंकार है ये। क्यों? क्योंकि स्पीकर जो है ना वो लेट एज की बात कर रहा है, लेट एज के साथ में इसको कंपेयर कर दिया, तो यहाँ रूपक अलंकार हो गया। मीन्स दो एकदम एकदम अलग चीजों को जब वो कर देते हैं ना, आपस में कंपेयर कर देते हैं, जो बिल्कुल एकदम एक दूसरे से मैच ही नहीं कर रही हैं, उनको भी कंपेयर कर देते हैं, तो वो मेटाफर हो जाता है, यानी रूपक अलंकार हो जाता है। रूपक अलंकार के अंदर क्या बताया इन्होंने, दैट टाइम ऑफ ईयर, कि वो समय, यहाँ जिक्र तो किया है पेड़ों का, पत्तों का, लेकिन बताना क्या चाह रहे हैं, ये लेट एज के बारे में बताना चाह रहे हैं। उसके बाद में देखिए पर्सोनिफिकेशन आता है। पर्सोनिफिकेशन कहाँ आता है, the branches are given human characteristics. मैंने आपको बताया ना कि ब्रांचेस जो है वो हिलने लगती हैं, ऐसे जैसे ओल्ड एज के अंदर इंसान के हाथ पैर हिलते हैं उस तरीके से, तो पर्सोनिफिकेशन हो गया। मीन्स लिविंग थिंग्स की जो क्वालिटी है वो नॉन लिविंग में बता दी। पर्सोनिफिकेशन होता है मानवीकरण अलंकार, ठीक है। जब लिविंग वाली जो क्वालिटीज है वो नॉन लिविंग में बता दी जाती है ना, तब क्या होता है, पर्सोनिफिकेशन होता है। ओके, तो आप इस चीज को बिल्कुल एकदम अपने माइंड में क्लियर रखना। हम एक बार एक वीडियो और आपके लिए बनाएँगे poetic डिवाइस से रिलेटेड, तो आप बता दीजिएगा कौन सी poetic डिवाइस जो है वो सबसे पहले आपके लिए करवाई जाए। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। चलिए हम फोर्थ लाइन के ऊपर चलते हैं, हमारा क्वार्टर कंप्लीट हो जाएगा। Bare ruined chorus where late the sweet bird sing. Chorus होता है group of people who sing, जो मतलब गाना गाते हैं ना, उन लोगों का ग्रुप जो होता है उसको कहते हैं कोरस। बेयर रुइंड, बेयर का मतलब खाली, बिल्कुल एकदम अकेला, रुइंड जो बर्बाद हो गए हों, जो खत्म हो गए हों, डैमेज हो गए हों। Where late the sweet bird sang, और बिल्कुल एकदम लेट जब स्वीट बर्ड्स जो हैं वो भी गाना बंद कर दें, उस समय पे भी मैं तुम्हारे साथ होऊँगा। कहने का मतलब क्या है, मतलब तुम्हारी ज़िंदगी में जब कोई म्यूजिक नहीं रहेगा, यानी तुम्हारे कान सुनना बंद कर देंगे, जब तुम्हारी फीलिंग्स जो हैं वो बिल्कुल कम हो जाएँगी, ख़त्म हो जाएँगी लगभग, तब भी मैं तुम्हारे साथ होऊँगा, तब भी तुम्हारा मेरा प्यार जो है वो वैसा ही बना रहेगा। अब देखिए poetic डिवाइसेस को देख लेते हैं तो और भी थोड़ा सा क्लियर होगी आपके दिमाग में ये चीज़ कि मेटाफर देखिए यहाँ कहाँ है, बियर रुइंड कोर्स, इस ये जो फ्रेज है मेटाफर के लिए यूज हुई है यहाँ पे। कैसे देखिए, ये क्या दिखा रहा है कि ये branches are transformed into bare ruined chorus की showcasing their former glory, glory and emphasizing the silence left behind, कि जब बिल्कुल पत्ते झड़ जाते हैं, वो एकदम खाली हो जाती है टहनियाँ, तो कैसी लगती है, सुनी सुनी लगती है। और वही चीज कंपेयर कर रहे हैं किसके साथ में, ये किसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, कोरस, मतलब ऐसे कोरस जो बिल्कुल खाली हो गए हैं, जो बिल्कुल गा नहीं रहे हैं, एकदम सुने हैं, है ना, उनके बा-, उनके साथ में कंपेयर कर रहा है। तो ये हो गया मेटाफर।
एलिट्रेशन कहाँ आया है? एलिट्रेशन आया है देखिए स्वीट और संग, आपने देखा होगा S S consonant sound repeat हुआ है ना, तो यहाँ हो गया एलिट्रेशन। एलिट्रेशन आप जानते हैं अनुप्रास अलंकार होता है हिंदी में। I think it is clear. चलिए नेक्स्ट क्वाड्रेंट पे चलते हैं। इन मी, मुझमें, thou means you, it is an archaic word, seest, ये आर्केइक वर्ड ही आएंगे बच्चे, जब मतलब Shakespeare लिखा करते थे ना उस टाइम पे उनकी डायलेक्ट होती थी, ये इस तरह से बोलते थे, इस तरह से लिखते थे, तो इसको हमें ध्यान रखना है। द ट्विलाइट, अब देखिए ये जो वर्ड है ट्विलाइट, ये एक्चुअली एक ऐसा पीरियड होता है, अ, दिन का जिसे आप गोधूली कह सकते हैं। यानी पुराने ज़माने में क्या होता था, जो, अ, गाय भैंस बकरियां वगैरह रखते थे उनको चराने के लिए लेके जाया करते थे घर से बाहर जंगलों में, जब चरा कर लेकर आते थे ना वापस, तो जैसे दिन छिपने लगता था, धीरे धीरे जब दिन ढलने लगता था, शाम अभी पूरी तरह से होती नहीं है, सिर्फ ढलना शुरू होती है, तो वो टाइम होता है ट्विलाइट। इसे गोधूली का समय कहते हैं, क्योंकि गायें लौट रही होती थी और गायें जब लौटती हैं अपने घर को वापस लौटती हैं तो पैरों से धूल उड़ाती हुई लौटती थी, तो उस समय को उसी के साथ में तुलना करके बना दिया गया है कि जब गायें लौटती हैं और पैरों से जब उनके वो जो धूल उठती है, गऊ की धूली उठती है, तो वो समय हो गया गोधूली का समय, यानी पूरी तरह से शाम भी नहीं है तो दोपहर भी नहीं है, लगभग पाँच बजे के आसपास का टाइम, ठीक है, ऑफ सच डे, कि तुम मुझे अपने जीवन के ट्विलाइट में भी देखोगे, यानी मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, मीन्स खाली यंग एज के ये अंदर ही नहीं, बल्कि जब जीवन का ट्विलाइट स्टार्ट हो जाए, मीन्स यंग एज के बाद की उम्र, हम्म, जब मतलब बहुत मैच्योर हो जाता है इंसान, लगभग पचास साठ के आसपास पहुंच जाता है, तो वो टाइम जो है दिन का ट्विलाइट जो है वो एज के साथ कंपेयर करा है यहाँ पे। देखिए मेटाफर है यहाँ किस तरीके से। ट्विलाइट क्या है, represent the declining years of the speaker's life, कि जीवन के वो समय जो मतलब धीरे धीरे ढल रहे हैं, वो मतलब जीवन जो है वो इंसान का ढल रहा है, तो यहाँ पे कर रखे हैं ना कंपेयर, हाँ, तो ये हो गया मेटाफर कि ट्विलाइट वो समय है दिन का जब दिन पूरा ढल रहा है और पूरी तरह से खत्म भी नहीं हुआ है, वो है ट्विलाइट, ठीक है। और ये एज के साथ में भी कंपेयर किया है, एज आफ्टर सनसेट, और मैं उस समय भी तुम्हारे साथ होऊंगा, यानी तुम उस समय भी मुझे देख पाओगे जब सनसेट हो जाए। Sunset fades in the west, west आप जानते हैं कि पश्चिम में ही फेड होता है सन, उस समय भी जब सन जो है वो वेस्ट में फेड हो रहा होता है, यानी बिल्कुल बस आप डूबने की कगार पे हैं। तो इन दो लाइन से आपको क्या क्लियर हुआ कि यहाँ पे जो हमारे पोइट हैं वो ये कहना चाहते हैं कि जीवन का चाहे कोई भी पड़ाव हो, उस पड़ाव में मैं तुम्हारे साथ हूँ, यानी तुम मुझे देख पाओगे, मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा, तुम्हारा मेरा प्यार जो है वो हमेशा बना रहेगा। यहाँ एक पोइटिक डिवाइस और है, वो पोइटिक डिवाइस है एज फेड्स के अंदर। एज फेड्स जो यहाँ पे यूज किया है ना, ये देखो ये रहा, ये पूरी लाइन यहाँ से एज आफ्टर सनसेट फेड, इसमें सिमली है। देखिए एज से मतलब जब अपन तुलना करते हैं, जब एज और लाइक वर्ड यूज कर लेते हैं और कंपेयर करते हैं, देखो कंपेयर कर रहे हैं ना स्पीकर के स्टेट को, उसका मतलब सन सेटिंग के साथ में कंपेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पे है सिमली। सिमली होती है उपमा।
जब हम कोई उपमा दे रहे हैं ना उस समय उसको सिमली कहते हैं। लेकिन इसकी एक पहचान है कि वहां पे एज और लाइक वर्ड जो है वो यूज किए जाएंगे तुलना करते समय, ठीक है। तो ये हो गया सिमली की, एज आफ्टर सनसेट फेड्स, इस तरीके से। ओके, अब देखिए नेक्स्ट लाइन हमारी, which by and by black night doth take away. Doth same वही आर्केइक वर्ड है, डथ जो है डज के लिए यूज हुआ है, ठीक है, डज ये मेंशन भी किया हुआ है यहाँ पे, आप देखना। ओके, कि which by and by black night does take away, कि तब तक तुम्हारे साथ हूँ, यानी हम दोनों का साथ तब तक है जब तक ब्लैक लाइट जो है वो सब कुछ अपने साथ ना ले जाए, यानी मृत्यु, यहाँ पे डेथ की बात की गई है, ठीक है। यहाँ मेटाफर ही यूज हुआ है दोबारा से। यहाँ जो ये ब्लैक नाइट है ना, ये बच्चे डेथ है, क्या है, डेथ, क्योंकि जब बिल्कुल काली रात हो जाती है कुछ दिखाई नहीं देता, उसी तरीके से जब डेथ आ जाती है तो जीवन जो है बिल्कुल समाप्त हो जाता है, कुछ दिखाई नहीं देता, सब खत्म हो जाता है। तो कह रहे हैं कि जब डेथ हो जाएगी ना, और डेथ सब कुछ जब साथ ले जाएगी तो क्या होगा, death second self that seals up all in rest, कि डेथ जो है वो क्या है, सेकंड सेल्फ है, जीवन की दूसरी शुरुआत है। अब कौन सा जीवन, सोल का, आत्मा की दूसरी शुरुआत है, क्योंकि आत्मा शरीर को छोड़कर अपने नेक्स्ट सफर जो है उस पर निकल लेती है, परमात्मा से मिलन के लिए निकल लेती है। That seals up all in rest, और ये डेथ क्या है, ये सब चीजों को खत्म कर देती है, सब चीजों को एकदम, यानी बॉडी को रेस्ट में ले आती है, बॉडी जो है वो बिल्कुल रेस्ट पोजीशन में चली जाती है। अब देखिए, अब हम देखते हैं कि कौन सी पोएटिक डिवाइस यूज हुई है हमारी इस लाइन के अंदर। देखिए यहाँ मेटाफर भी है और पर्सोनिफिकेशन भी है। कैसे है, देखिए ब्लैक लाइट, ब्लैक लाइट जो है ये मेटाफर है डेथ का, और पर्सोनिफिकेशन कैसे है कि पर्सोनिफाइड किया गया है इसको कि डेथ टेक अवे, कि इसके अंदर इतनी ताकत है, ब्लैक नाइट के अंदर इतनी ताकत है, डेथ के अंदर इतनी ताकत है कि वो जिंदगी की रोशनी को चुरा कर ले जा सकती है। पर्सोनिफाई कर दिया क्योंकि ताकत जो, पावर जो होती है ना, ये किसकी क्वालिटी है, ये लिविंग की क्वालिटी होती है ना, लिविंग थिंग्स की, और लिविंग थिंग्स की क्वालिटी जो है वो नॉन लिविंग के अंदर दिखा दी, तो हो गया ना पर्सोनिफिकेशन। तो इस लाइन के अंदर दो पोएटिक डिवाइस है। अब आप देखो Shakespeare मतलब कितना मतलब इंटेलिजेंट है, सुपर इंटेलिजेंट पोइट है कि एक लाइन के अंदर, एक एक शब्द के अंदर कितनी मतलब अच्छे तरीके से वर्ड्स को यूज किया है इसने, एक एक शब्द को मतलब पोइटिक डिवाइस के अंदर डाल के, मतलब ऑर्नामेंटेशन जो है ना लाइंस का, वो बहुत ही जबरदस्त किया हुआ है। चलिए नेक्स्ट लाइन हमारी हो गई है, इसके अंदर हम पोइटिक डिवाइस देख लेते हैं। सेकंड सेल्फ, हमने बोला सेकंड सेल्फ यानी दूसरा जो पहलू है वो कैसे शुरू हुआ है, यहाँ पर्सोनिफिकेशन है। पर्सोनिफिकेशन कैसे है कि डेथ जो है वो पर्सोनिफाई किया गया है सेकंड सेल्फ के साथ, कि bringing an end to everything and providing rest, second self कि जिंदगी जो है वो बिल्कुल खत्म हो जाती है, यानी मृत्यु जो है वो शरीर को खत्म कर देती है, रेस्ट पोजीशन में ले जाती है, यानी इसके अंदर है ना इतनी पावर, पावर इस पावर है कि मतलब सब चीजों को बिल्कुल रेस्ट पोजीशन में डाल सकती है, सील अप कर सकती है। तो ये क्या हो गया, पर्सोनिफिकेशन हो गया। चलिए आगे चलते हैं हम। इन मी दाओ, दाओ वही यू, इन मी मुझ में, Sorry, in me thou seest the glowing of such fire seest. अब ये जो वर्ड है ये भी उन्होंने इसी तरीके से यूज किया है जैसा उस टाइम पे यूज किया जाता था, उस तरीके से Shakespeare ने यूज किया कि तुम मुझमें देख सकते हो ग्लोइंग, चमक किस चीज की, उस आग की, उस फायर की। कौन सी फायर? जो that on the ashes of his youth doth lie, कि जो जवानी के अंदर हुआ करती थी। यानी यहाँ पे ना ये जो टू वर्ड्स हैं ये फिजिकल लव से रिलेट किए गए हैं, यानी तुम्हारे मेरे प्यार के अंदर आज भी वही, मतलब एज हो जाने के बाद भी वही, अ, ताकत है, वही फीलिंग है जो कि जवानी के टाइम हुआ करती थी, जो कि यूथ के टाइम हुआ करती थी। एशेज का मतलब होता है धूल, राख, कि तुम जिस समय मतलब जवानी के अंदर जो हमारे अंदर बहुत ज़्यादा फायर हुआ करती थी, बहुत ताकत हुआ करती थी, बहुत एक ग्लो हुआ करता था, वही चीज़ तुम मेरे अंदर देख सकते हो। और आज जो है ना वो स्थिति कैसी हो गई है कि यूथ जो है वो एशेज की तरफ जा रहा है, मतलब धीरे धीरे जो है वो राख होने वाला है। एज द डेथ, अब सबसे पहले पोइटिक डिवाइस कर लेते हैं इन टू लाइंस की, उसके बाद आगे चलेंगे। देखिए फायर जो है ना इसको एज ए मेटाफर यूज किया गया है, क्योंकि यहाँ पे फायर जो वर्ड है वो पैशन और लाइफ फोर्स के लिए यूज किया है। जैसे मैंने आपको कहा कि फिजिकल लव की बात हुई है यहाँ पे, कि एक जो फिजिकल जो लव था ना उनका जितना पैशन उस समय था, जवानी के टाइम पे था, वही वो कह रहा है कि आज भी है, चाहे कितना भी मतलब बिल्कुल एकदम राख होने को जा रही है हमारी जो जवानी है वो बिल्कुल राख की तरफ जा रही है, खत्म होने को जा रही है, बट फिर भी आज भी क्या है, फायर है, आज भी लाइफ के अंदर पैशन है। तो ये एज ए मेटाफर यूज हुआ है। अब एक और हुआ है कि द एशेज ऑफ यूथ। देखिए एशेज ऑफ यूथ जो है वो कैसे है, ये कह रहा है कि जो पहले का जो समय है वो अब एशेज हो गया, यानी राख हो गया, मतलब जो पहले का टाइम है, जो पहले की जो मेमोरीज है वो अब सिर्फ क्या है, मेमोरीज रह गई हैं। तो उस समय को भी इन्होंने कंपेयर किया है, तो वो भी हो गया metaphor. As the death bed whereon it must expire, कि अब आप ये भी कह सकते हो कि वो कहाँ पे पहुंच गया, बिल्कुल डेथ बेड पे पहुंच गया है। तो उस समय पे it must expire, consumed with that which it was nourished by, कि अब स्थिति ऐसी आ गई है कि अब क्या हो जाना है, सब कुछ खत्म हो जाना है, कंज्यूम्ड मिल जाना है, खत्म हो जाना है, एकदम कंप्लीटली उस चीज के अंदर डिसॉल्व हो जाना है जहां से हम बने थे, यानी मिट्टी से निकले थे और मिट्टी में मिल जाना है। यानी अब क्या हो जाना है, एशेज जो है ना वो बन जानी है हमारी हड्डियों की, हमारा जो शरीर है वो खत्म हो जाना है, वो स्थिति आ गई है। लेकिन इस स्थिति के अंदर भी क्या है, हमारा प्यार जो है वो बना रहेगा। चलिए सबसे पहले तो हम देख लेते हैं पोएटिक डिवाइस। देखिए मैंने एक बार पहले भी आपसे डिस्कस किया था अभी पीछे कि एज आ गया और कंपैरिजन आ गया।
तो सिमली है कैसे, देखिए, as the death bed means directly establish the parallel between the fire and the speaker's mortality. किया है ना कि जैसे आग सब चीजों को खत्म कर देती है, डेथ जो है वो भी सब चीजों को खत्म कर देती है, तो एज वर्ड यूज कर लिया, ये हो गई सिमली यानी उपमा। अब यहाँ आयरनी भी है बहुत बड़ी। आयरनी क्या है? आयरनी ये है कि there is a touch of irony as the fire, अब देखो फायर है ना, which was initially nourished is now consumed by the same element. कि जैसे फायर जो है यहाँ पर पहले तो इन्होंने यूज कर लिया किस तरीके से कि मतलब जीवन के अंदर बहुत ज्यादा पैशन है, और वैसे ही यहाँ पर यूज करा किस तरीके से कि सब चीजें जो है वो खत्म हो जानी है। हाँ, फायर जैसे हर चीज को खत्म भी कर देती है, जला देती है, राख कर देती है, मतलब बहुत बड़ी विडंबना है फायर से। अब आप फूड को ले लो एक बार के लिए, है ना, फूड को ले लो कि फूड जो है ना वो फायर की हेल्प से ही तो पकता है और फायर की हेल्प से ही वो जल भी जाता है। यानी हमारी जो आय ये जो अपन ये कह सकते हैं फायर जो है ये दो तरह से काम कर रही है, ये चीज को बनाने के लिए भी काम कर रही है और उसको मिटाने के लिए भी काम कर रही है। तो ये क्या हो गया, आयरनी। आयरनी होती है विडंबना, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो हमारा कपलेट है लास्ट, इसके अंदर वो क्या कहना चाहते हैं देखिए। यहाँ ना Shakespeare की क्वालिटी होती है जो अभी हम आगे डिस्कस करने वाले हैं इसकी Sonnet की, जो यहाँ पर हमें नजर आएगी। यानी अभी तक वो तीन क्वार्टरिन के अंदर अपनी फीलिंग्स बता रहा है, वो एक आर्ग्यूमेंट सा कर रहा है, एक तरह से हमारे सामने ना डिक्लेरेशन सा कर रहा है, लेकिन फाइनल जो यहाँ पे एक जो कपलेट आया इस कपलेट के अंदर ना कंप्लीट कंक्लूजन दे देगा पूरी की पूरी Sonnet का। कैसे, आप देखते हैं दो लाइन के अंदर हम। This thou perceived which make thy love more strong. अब ये जो चीज है ना, परसीव का मतलब होता है समझना, पहचानना, जानना, कि तुम पहचान जाओगे इन सब चीजों को, तुम इन सब चीजों को जान जाओगे और प्यार जो है और भी ज्यादा ताकतवर हो जाएगा। To love that well which thou must leave ere long. Ere का मतलब बिफोर, बिफोर के लिए वर्ड यूज होता था ये पहले, मीन्स Shakespeare क्या करते थे और बिफोर, कि to love that well which thou must leave ere long, कि ये जब चीजें तुम्हारी समझ में आ जाएंगी, मतलब जो चीज मैंने तुम्हें समझाई है कि एज के अकॉर्डिंग जैसे जैसे एज बढ़ेगी ना वैसे वैसे हमारा प्यार बढ़ेगा, घटेगा नहीं। ये चीज अगर तुम्हें समझ में आ जाएगी ना तो प्यार जो है वो और भी ताकतवर हो जाएगा। फिर चाहे क्या हो, जिंदगी जो है चाहे खत्म हो जाए, लेकिन फिर भी हमारा प्यार जो है वो बना रहेगा। अब यहाँ पे जो पोइटिक डिवाइस है ना वो पैराडॉक्स है, यानी विरोधाभास हो रहा है। कैसे, देखिए यहाँ ना पता है उसको, मतलब जो हमारा पोइट है वो ये आइडिया दे रहे हैं क्या, अवेयरनेस ऑफ इम्पेंडिंग लॉस, जो लॉस होता है ना, अगर मान लो एक मिनट के लिए आपसे कोई चीज आपकी छुट जाती है, खो जाती है, तो आप धीरे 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 उसको भूल जाते हैं, भूल जाते हैं ना, जैसे डेथ हो जाती है, अगर मान लो किसी की, किसी भी लव वन की, नियर डियर की अगर डेथ हो जाती है, डेथ के बाद में एक टाइम के बाद में जो है भूल जाते हैं, लेकिन यहाँ वो बिल्कुल उल्टा बोल रहा है। वो क्या कह रहा है कि सब चीज़ें ख़त्म भी हो जाएंगी ना, सब खत्म हो जाएंगी, तब भी हमारा प्यार जो है वो बना रहेगा। यानी मैं जब इस दुनिया से चला जाऊंगा, यानी जब मेरी डेथ हो जाएगी, तो तुम मुझे और भी ज़्यादा प्यार करने लगोगे, या फिर मैं तुम्हें और भी ज़्यादा प्यार करने लगूंगा। देखो, loss strengthens love even though it might seem contradictory, कि बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी बता रहा है ना कि डेथ हो जाने के बाद में प्यार जो है वो और भी बढ़ जाएगा, कम नहीं होगा। तो वो कह रहे हैं कि एज फैक्टर जो होता है ना, वो ट्रू लव में हिंडर नहीं होता, कभी भी ट्रू लव के लिए हिंडर नहीं बनता, बाधा नहीं बनता। एज का कोई मतलब नहीं होता। एज जैसे जैसे बढ़ती है, अगर ट्रू लव होता है तो वो और भी स्ट्रांग होता चला जाता है। ऐसा नहीं है कि डेथ हो जाने के बाद में हम अपने किसी प्यारे को, अपने किसी लव वन को भूल जाते हैं। अगर सच्चा प्यार है तो कभी नहीं भूलते, मोमेंट पे कभी ना कभी याद आता ही आता है। तो अब जान लेते हैं कि Shakespeare ने इस Sonnet को किस पैटर्न से लिखा है। देखिए, Shakespeare की वैसे सभी सॉनेट्स का पैटर्न सेम ही होता है। ये वाली जो Sonnet है इसका भी पैटर्न सेम है। क्वाट्रेन एंड कपलेट यूज करते हैं। ये क्वाट्रेन होती है 4 लाइंस, ओके, एंड कपलेट होता है 2 लाइंस, ठीक है। Shakespeare क्या करते हैं, 14 लाइंस की Sonnet लिखते हैं। 4 लाइंस एक क्वाट्रेन में होती है, तो 4 into three is equal to twelve, यानी 4 क्वाट्रेन हो गए and 2 line is here, 12 plus two is equal to 14। अब आप इसको समझ लीजिए एक बार कि 4 लाइन का स्टेंजा है, 2 लाइन का स्टेंजा कपलेट है। ये क्वाट्रेन लिखते हैं 3, कपलेट लिखते हैं 1, तो 4 स्टेंजाज हो गए। अब पोजीशन क्या रहती है कि स्टार्टिंग के जो 3 स्टेंजाज हैं they are quatrain and the final stanza is couplet. Okay, the rhyme scheme is A B A B, C D C D, E F E F. Don't worry, हम सीखेंगे अभी कि किस तरीके से ये जो, अ, राइम स्कीम है इसका हम पता लगा सकते हैं, अभी सीखने वाले हैं, तो वीडियो पे बने रहिए आप मेरे साथ। कपलेट जो है उसमें जी जी राइम स्कीम जो है वो फॉलो की जाती है। फंक्शन जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि क्वाट्रेन में वो डेवलप करते हैं किसी थीम को या फिर आर्ग्यूमेंट को। Okay, and the final couplet gives conclusion और resolution, you can say. Clear? ये Shakespeare का Sonnet का स्टाइल है। अब हम जानेंगे कि राइम स्कीम कैसे निकाली जाती है। वेरी इजी, वेरी इंटरेस्टिंग। पूरी लाइन को कंप्लीटली पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, पूरी पोम को पूरा पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओनली जो ये देखिए कलरफुल वर्ड्स कर दिया है ना लास्ट लास्ट, बस उन पे हमें ध्यान देना है। और आपके लिए बहुत ईजी कर दिया है। ये जो कलर है सेम साउंड वालों का सेम कलर है। आपको सिर्फ इसे कमेंट करके मुझे बताना है कि इसकी राइम स्कीम क्या होती है। एक तरीका मैं आपको बता देती हूँ कि सेम साउंड होगा उसे हम मान लीजिए आपने फर्स्ट जो साउंड है उसको ए आपने अज्यूम कर लिया, तो ऐसा ही साउंड जहां होगा ना उसको आप ए मानेंगे। जैसे बी होल्ड है और कोल्ड है, सेम साउंड है तो ये भी ए हो गया। हैंग है, डिफरेंट है ना साउंड इससे, बी होल्ड से, तो it is B. Sang, hang and sing सेम साउंड, तो ये भी क्या हो गया, बी। हाँ, तो इसी तरीके से बाकी के जो है वो निकलेंगे। तो आपकी हेल्प के लिए कलर देखिए सेम सेम है, तो थोड़ा सा कम आपको मेहनत करनी होगी, पर आप कमेंट करके मुझे बताइए प्लीज़, मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि आपने ट्राई किया और आपने समझने की कोशिश करी। Thank you very much. ये था आपका वीडियो, आपको अगर पसंद आया इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.